क्या पवंद सिंग को नीचा दिखाने के लिए खिसारी लाल यादों ने अपने होल्डिंग वाला पोस्टर रिलीज करवाया हम भोजपुरी ने इससे पहले तो कभी ऐसा नहीं किया खेर तो चलिए आगे हम आपको बताते हैं किस तरह से खिसारी लाल यादों की पोल खुल और अब लोग उनसे कह रहे हैं ये क्या कर दिया भीया तो आए स्टार्ट करते हैं वीडियो को आपने पिछले दिने देखा होगा कि मुंबई के इंटर्नेस्टल एरपोर्ट के बाहर एक होल्डिंग लगी हुई थी और उस होल्डिंग पर लिखा हुआ था कि इंडिया के नमबर वन ट्रेंडिंग स्टार आपको याद नहीं हो आप मारे स्क्रिन पर देख सकते हैं ये पोस्टर कहा गया कि हम भोजपुरी की तरफ से रिलिस किया गया है क्योंकि जैजै शिवशंकर कुछ जिस तरह का रिश्पॉंस मिला है उस तरह के रिस्पॉंस के हमें उमीद नहीं थी खैर ये तो रही बड़ी बड़ी बाते लेकिन अब मुद्दे की बाते ये कि ये सारा कुछ खेल किया गया इसलिए क्योंकि पवन सिंग की पॉपुलर्टी इंदिनों बहुत तेजी से गेन कर रही है पवन सिंग के गाने या तो नमबर वन या तो नमबर टू य फैर इन सब चीजों से खेसारी लाल यादों को ये डर बैट गया कि उनकी लोकुप्रियता बड़ी तेजी से कम हो रही है और अपनी लोकुप्रियता को बढ़ाने के लिए खेसारी ने जो गेम खेला अब वो खुदी उसी में फस गए हैं क्योंकि अगर खेसारी को इंडि कम पैसा दे कर लगवाई गई है जी हां क्यों आप सभी को पता होगा कि प्रचार प्रशार का होल्डिंग एक बहुत बड़ा जरिया है और होल्डिंग इसी होल्डिंग के जरिये खेसारी लाल यादों ने जो खेल खेला अब वो अपने इसी खेल में फस गए हैं क्योंकि अब इससे वो इतने जादा ट्रोल होने लगे हैं कि लोगों ने ये पूछा भाई आप किस तरह से इंडिया के ट्रेंडिंग स्टार हो गए आप से भी बड़े इंडिया में कई सिलेब्रिटी पड़े हैं उनका क्या ऐसे में अब खेसारी के टीम को कोई जवाब नहीं आ रहा है बस चोलर ट्रोल कर रहे हैं और खेसारी के टीम और खेसारी सुन रहे हैं क्या कहना चाहेंगे आप कि पवन को नीचा दिखाने के लिए खेसारी जो चाल चली अपने खुदी फस गये हैं भूचपुरी जगत की होट और मसाले दर गौसिप के लिए हमें अगर नाम बिल्खिला मूल